अब देखना, जितने भी नए पुराने सभी विद्यार्थी सुनना, हम जो पढ़ेंगे वो है साहब राजस्थान जीके। कौन सा जीके है? राजस्थान जीके, राजस्थान का सामान्य ज्ञान। और वास्तव में देखा जाए एग्जाम की तैयारी चाहे भले आरएस की करो, चाहे कांस्टेबल करो, चाहे ग्राम विकास अधिकारी करो, आपके सिलेबस में हमेशा पूछा जाता है जीके। क्या पूछा जाता है? जीके। जनरल नॉलेज कौन सा ज्ञान है? सामान्य ज्ञान। कौन सा ज्ञान है? और जीके में हम पढ़ाते हैं राजस्थान हिस्ट्री, साथ में art and culture. Art and Rajasthan का इतिहास, कलाओं में संस्कृति। सब्जेक्ट कितने हैं? दो, लेकिन दोनों सब्जेक्ट का आपसी कोरिलेशन है, दोनों का सह संबंध है। संबंध ऐसे है कि जब जब आप हिस्ट्री पढ़ोगे ना तो साथ में झलक किसकी देखोगे? आर्ट एंड कल्चर की। झलक कैसे कि अगर कोई राज्य अपने जीवन में राजनीतिक प्रशासनिक काम कर रहा है वो तो इतिहास में आएगा, लेकिन उसी राज्य के राजा ने अपने जीवन में कोई सांस्कृतिक विकास का किसमें आएगा? आर्ट एंड कल्चर में। जैसे मान लो राजा ने कोई बहुत बड़ा युद्ध लड़ा है, युद्ध लड़कर वो जीत गया, तो युद्ध, उसकी विजय, उसका उस युद्ध का मैदान, उसका परिणाम और उस युद्ध के विजय के उपलक्ष्य में अगर कोई भवन बनाता है ना, तो भवन और मंदिर महल मालिया किसमें आएगा? आर्ट एंड कल्चर में। लेकिन युद्ध किसमें आ जाएगा? इतिहास में। तो कोई लंबी चौड़ी कहानी नहीं है, इतिहास पढ़ोगे साथ में झलक किसकी देखोगे? आर्ट एंड कल्चर की। और हम जो इतिहास पढ़ेंगे वो कहाँ का इतिहास होगा? राजस्थान का। विधिवत रूप से शुरुआत कर रहे हैं। वास्तव में देखा जाए तो राजस्थान का इतिहास प्रारंभ हुआ था 7वीं शताब्दी में। कौन शताब्दी में? 7वीं से लेकर 12वीं शताब्दी के बीच का जो काल था उस काल का नाम है राजपूत काल। कौन सा काल है? राजपूत काल की राजस्थान की सर्वोच्च शक्तिशाली जाति थी वो थी प्रतिहार। कौन सी हार है? बाकी सब के सब प्रतिहारों के क्या थे? सामंत। बाकी क्या थे? तो ध्यान रखना, शासक कौन से हार है? प्रतिहार। बाकी सब इनके क्या थे? लेकिन धीरे धीरे समय आगे बढ़ा तो प्रतिहारों का पतन होने लग गया। क्या होने लग गया? इनका पतन होने लग गया, इनकी शक्ति क्षीण होने लगी। और शक्ति क्षीण होते पतन होते जो सामंत है ना, सामंत क्या हो गए? स्वतंत्र। क्या हो गए? और स्वतंत्र में सामंत खुद क्या बन गए? शासक। और आगे जाके शासकों ने रियासतें बना ली, कितनी? 19 रियासतें। कितनी रियासतें हैं? और उन्हीं 19 रियासतों में सबसे पुरानी रियासत है वो है मेवाड़। कौन सी रियासत है? तो आप हेडिंग डालिए, मेवाड़ का इतिहास। मेवाड़ का इतिहास, नया इतिहास, नए पन्ने से शुरुआत। एक सभी विद्यार्थी सुन लेना, अपने यहाँ पढ़ाने लिखाने का तरीका थोड़ा अलग है साहब। एक तो ये जितने भी रफ नोटबुक लेकर आए हैं वो सुनना और समझना। कल से आप सबके पास एक वाइट पेपर की नोटबुक होनी चाहिए बिना लाइनिंग वाली।
पहली बार लकीर आपके खुद के हाथों से होनी चाहिए। दुनिया की खींची गई लकीरों पे आपको ज़िंदगी घसीटने की आवश्यकता नहीं है। वाइट पेपर की नोटबुक रखो और आज आप जैसी भी नोटबुक लाए हो इसे खड़े मत रखना, इस नोटबुक को घुमा देना। कारण क्या, खड़े पन्नों में होती है पढ़ाई लिखाई और केवल पढ़ने लिखने से सिलेक्शन होता नहीं है। कारण क्या होता तो आज तक हो जाता। इसलिए कहते हैं छपाई क्या करो, और परिज्ञान हमारे पढ़ाई खाना नहीं, समझ लो छापा खाना है। छपाई हो गई दिल दिमाग दोनों जगह। बड़े बुजुर्गों ने कह रखा है बातें दिमाग से जाती लेकिन कहाँ रह जाती है, दिल में। और दिल में लगी हुई चोट जिंदगी भर क्या रहती है, याद। और बाकी सब आप हो ही कौन से वाले, दिल वाले हो। अरे हो ना, तो इस नोटबुक को घुमा देना ऐसे आप। और जिस समय बोर्ड पर छपाई करें उस समय आपको साथ में छापना नहीं है। आप देखें, परखें, निरखें, पसंद आ जाए तो छापें। अब देना साहब, इतिहास है मेवाड़ का। कहाँ का इतिहास है? वास्तव में देखा जाए तो मेवाड़ नाम का पहले कोई नगर तो था ही नहीं। इस स्थान का प्राचीन नाम था सीवी जनपद। कौन सा जनपद? इसी सीवी जनपद की एक थी राजधानी। कौन सी धानी? राजधानी कौन सी थी? मध्यमिका। कौन सी मिका? मध्यमिका का दूसरा नाम है नगरी। क्या नाम है? और नगरी नगरी वर्तमान है चित्तौड़गढ़ में। कौन से गढ़ में? तो क्वेश्चन पूछेंगे साहब, तो बताओ मेवाड़ का प्राचीन नाम क्या था, तो क्या बताओगे? सीवी जनपद। समय और आगे बढ़ा, इसी सीवी का बाद में नाम हो गया प्रागवाट। कौन सा वाट है? इसी का नाम हो गया मेद पाटन। कौन सा पाटन है? यहाँ पर एक जाति रहती थी मेव, तो नाम हो गया मेवाड़। कौन सा वाड़? इसी मेवाड़ का वर्तमान और वर्तमान मुख्यतः नाम हो गया उदयपुर। कौन सा पुर है? अब देना साहब, मेवाड़ का वर्तमान नाम कौन सा पुर है? ये तो वर्तमान स्थिति है, लेकिन जिस समय मेवाड़ में शासन कर रहे थे ना, उस समय मेवाड़ की सीमा कोई उदयपुर तक सीमित थी नहीं। मेवाड़ का मेन था चित्तौड़गढ़, उदयपुर, राजसमंद, आधा भीलवाड़ा, आधा डूंगरपुर, आधा बांसवाड़ा, आधा प्रतापगढ़, आधा इस पूरे क्षेत्र का नाम कौन सा वाड़ था? मेवाड़। और इसी मेवाड़ में प्रारंभ है, मेवाड़ में प्रारंभ में शासन किया, शासन किया। शासन करने वाले कौन थे? मौर्य। कौन थे? अब मौर्य वगैरह नाम तो सुना ही होगा आपने। एक मौर्य का नाम सुना, चंद्रगुप्त मौर्य। अरे सुना ना, लेकिन ध्यान रखना चंद्रगुप्त मौर्य को इन मौर्यों से ना कोई लेना ना कोई देना। वो मौर्य अलग है और ये मौर्य अलग है। कहते हैं साहब इन्हीं मौर्यों की जानकारी, मौर्यों की जानकारी दिए एक दो शिलालेख, उनमें से एक का नाम है कणसवा शिलालेख। कौन सा शिलालेख है? कणसवा। और कणसवा वर्तमान कहाँ है? कोटा में। कहाँ पर है? और कहते हैं साहब वहां शासक कौन था? धवल मौर्य। कौन से मौर्य का था? समय और आगे बढ़ा, जानकारी दी एक शिलालेख नाम है मान मोरी। कौन सा मोरी? पूरा नाम है मानमोरी अभिलेख। मानमोरी। वैसे ध्यान रखना, शिलालेख को कौन सा लेख कहते हैं? अभिलेख। अभिलेख कोई लंबी चौड़ी कहानी नहीं है। जिस पत्थर के दोनों और इतिहास लिखा उसे कौन सा लेख बोलते हैं? अभिलेख। कारण क्या? अभि का अर्थ ही होता है दोनों और। किस और है? अब पुनः देखना साहब, मेवाड़ में शासन करने वाले कौन? मौर्य। जानकारी दी शिलालेख कितने? एक का नाम कणसवा, कहाँ? दूसरा शिलालेख मानमोरी। लेकिन मानमोरी वर्तमान इस दुनिया में है ही नहीं, है ही। अब क्यों नहीं है, कहाँ चला गया ये भी सुनना। कहते हैं साहब मानमोरी जो अभिलेख था ना, ये था मानसरोवर झील किनारे। कौन सी झील है? और मानसरोवर झील वर्तमान कहाँ है? चित्तौड़गढ़ में। कौन से गढ़ में है? इसी झील किनारे एक बार घूमते घामते एक इतिहासकार गया और उस इतिहासकार का नाम था colonel James Tod. Colonel James Tod गया, मानमोरी अभिलेख को ढंग से पढ़ा और पढ़ने के बाद उसने देख लिया कि अगर मैं इस अभिलेख को ले लूँ ना तो काफ़ी कुछ इतिहास लिख सकता हूँ राजस्थान का। कौन से स्थान का? और इतना तो आपको ध्यान ही होगा कि राजस्थान का पहली बार इतिहास लिखने वाला कौन था? Colonel James Tod. तो टॉड झील किनारे गया, उस मानमोरी अभिलेख को उठा लिया और उठाकर लेकर जा रहा है ब्रिटेन की ओर। किसकी ओर है? ब्रिटेन गया, इंग्लैंड गया। और इंग्लैंड गया था वो समुद्री रास्ते से। कौन से रास्ते से? अब आप अनुमान लगाओ, कोई यात्री समुद्री रास्ते से जाएगा तो किसमें बैठ कर जाएगा? बस में, जहाज में। किसमें जाएगा? कहते हैं साहब जहाज गई, जैसे बीच समुद्र में पहुंचे तो जहाज थोड़ी सी असंतुलित हो गई। क्या हो गई? संतुलन बिगड़ने लग गया। तो कहते हैं साहब कर्नल जेम्स टॉड ने वो मानमोरी अभिलेख था उठाकर फेंक दिया बीच समुद्र में। बीच है और समुद्र फेंकते हुए अभिलेख हो गया जलमगन। कौन सा मगन है? यानी वर्तमान इस दुनिया में अभिलेख है ही नहीं, लेकिन अभिलेख चित्तौड़गढ़ में था। कर्नल जेम्स टॉड उठाकर लेकर गया, समुद्र में फेंक दिया। इस बात की जानकारी खुद दी है कर्नल ने। किसने दी है? उस कर्नल जेम्स टॉड एक पुस्तक है, नाम आपने सुन रखा है, Annals and Antiquities of Rajasthan. उस पुस्तक में उसने लिखा कि मैं कर्नल जेम्स टॉड हूँ और तुम्हारे यहाँ से कौन सा अभिलेख उठा कर लेकर गया था? मानमोरी फेंक दिया बीच समुद्र में। और उस मानमोरी में लिखा हुआ कि शासन करने वाले कौन थे? मौर्य। तो फिर से याद करो, इतिहास कहाँ का पढ़ रहे हो? और मेवाड़ में प्रारंभ में शासन किसने किया?
इन्हीं मौर्यों में मेवाड़ में शासक का नाम है चित्रांगद मौर्य। कौन सा मौर्य है? उसी चित्रांगद मौर्य ने चित्रकूट पहाड़ी, कौन सी पहाड़ी? चित्रकूट पहाड़ी पर एक पठार नाम है मेसा पठार। कौन सा पठार है? मेसा पठार पर एक दुर्ग बनाया, नाम है चित्तौड़गढ़। कौन सा गढ़? तो चित्तौड़गढ़ का निर्माता कौन सा मौर्य है? और इसी चित्तौड़ दुर्ग को हाल ही में वर्ष 2013 में यूनेस्को ने, किसने? यूनेस्को ने विश्व धरोहर, कौन सी धरोहर? विश्व धरोहर घोषित किया। घोषित है। वैसे आपको ध्यान होना चाहिए, 20 व 21 जून, 20 व 21 जून 2013 को राजस्थान के एक नहीं बल्कि 6, कितने? 6 दुर्गों को यूनेस्को ने कौन सी धरोहर घोषित किया? विश्व धरोहर। उसमें से एक कौन सा गढ़ है? चित्तौड़गढ़। कौन सा गढ़ है? इसी चित्रांगद का ही वंशज है, चित्रांगद का ही वंशज 734 ईस्वी में शासन कर रहा, उसका नाम है मान मौर्य। कौन सा मौर्य है? अब देखना साहब, शासन कर रहा कौन सा मौर्य है? मान मौर्य बोलो तो मेवाड़ में है मौर्य। कौन थे? अब जिस समय मेवाड़ में शासन कर रहे थे मौर्य, उसी समय उसी मेवाड़ के आस पास घटना है 566 ईस्वी की। घटना कब की है? 566 ईस्वी में आया था कौन? गुहिला द्वितीय। कौन सा द्वितीय है? और इसी गुहिला द्वितीय ने कहते हैं साहब गुहिल वंश की स्थापना की थी। कौन से वंश की की थी? गुहिल वंश। तो कहते हैं साहब मेवाड़ में शासन कौन कर रहे हैं? मौर्य। और मौर्यों के सामंत कौन थे? गुहिल। सामंत कौन थे? गुहिल। और सामंत का मैं समझ गए होंगे ना, बड़ा जो होता है उसे क्या बोलते हैं? शासक। और शासक के नीचे काम करते हो कौन होते हैं? सामंत। शासक कौन थे? मौर्य। सामंत कौन थे? इसी गुहिल वंश में एक सामंत इन्हीं का वंशज है, इन्हीं का वंशज नाम है काल भोज। कौन सा भोज है? ये काल भोज ये था हारित ऋषि का शिष्य है। कौन से ऋषि का शिष्य है? हारित ऋषि। और कहते हैं साहब ऋषि की गाय चराता। क्या चराता? यानी बहुत बड़ा ग्वाला है, बहुत बड़ा क्या है। और इसी काल भोज का दूसरा नाम है बप्पा रावल। कौन सा रावल है? नाम दो है, व्यक्ति एक है। नाम कौन सा? भोज। उसी का दूसरा नाम। अब देखना साहब बप्पा रावल सेवा करता कौन सी ऋषि की? हारित ऋषि। अब गौर से सुनिएगा, इस बप्पा की सेवा से प्रसन्न हो गए हारित ऋषि। कौन से ऋषि? और ऋषि ने मन ही मन एक मनोकामना मांग ली कि देवादिदेव महादेव, यानी भगवान शिव का भगत है ये। शिव का क्या है? भगत है। और मन ही मन मनोकामना मांग ली कि देवादिदेव महादेव, मैं हारित ऋषि चाहता हूँ कि मेरा शिष्य है, नाम कौन सा? रावल, बप्पा रावल सामंत नहीं बल्कि ये भी एक शासक बनना चाहिए।
क्या बनना चाहिए? शासक। यानी बप्पा को राजा बनाने की मनोकामना किसकी है? हारित ऋषि। और इसी हारित ऋषि ने इस मनोकामना को पूर्ण करने के लिए देवाधिदेव महादेव की घन घोर क्या किया? तपस्या। क्या की है? अब कहते हैं साहब महादेव की तपस्या कर रहा है कौन सा ऋषि? हारित ऋषि। और ऋषि की तपस्या से प्रसन्न हो गए कौन से देव? महादेव। और महादेव ने कहते हैं साहब बहुत सारी सोने की मोहरें दी है, सोने की मोहरें भेंट कर दी कौन से ऋषि को। और सोने की मोहरों का मैंने बहुत बड़ी धन संपदा मिली है। कौन संपदा? और वही सोने की मोहरें भेंट कर दी कौन से रावल को। अब जैसे बप्पा के पास बहुत सारे पैसे आए, उन्हीं पैसों से कहते हैं सारे सशक्त और मजबूत बना ली सेना। क्या बना ली? और उस सेना का बन गया कौन सा पति? सेनापति। कौन सा पति? अब कैसे जैसे सेनापति बनाना तो बप्पा को आशीर्वाद मिला। क्या दिया है? आशीर्वाद दिया कौन सी ऋषि ने? हारित ऋषि। कह दिया बप्पा तू जा मेवाड़ में, तू कहाँ जा? और वहां शासन कर रहा कौन सा मौर्य है? मान मौर्य, जो बड़ा ही अयोग्य है। कैसा है? तो गुरुजी ने आशीर्वाद दिया तो बप्पा रावल ने आक्रमण कर दिया मान मौर्य पर। मान मौर्य पर आक्रमण किया, आक्रमण किया गया, उसे पराजित किया, पराजित। अब बताओ साहब पराजित हो गया कौन सा मौर्य? पराजित करने वाला कौन सा रावल? अब यही बप्पा मेवाड़ में कौन से वंश की स्थापना करेगा? गुहिल वंश। कौन से वंश है? तो कहने का तात्पर्य यह है कि पहले मेवाड़ में थे मौर्य और अब राज करेंगे कौन से वंश वाले? और गुहिल वंश का संस्थापक कौन सा रावल होगा? बप्पा रावल, जो कहाँ पर जाएगा? मेवाड़ में। छापो। क्या हुआ?
इनकी बदबू आ रही, सांस नहीं आ रही।
बदबू से सांस ही नहीं आ रही है तो बात कैसे कर रहे हो आप मेरे से?
तो प्रॉब्लम है।
बिना सांस की हो जाती बातें।
सर मास्क लगा के तो होता है।
अच्छा यूं मास्क लगा लो तो
ये तभी तो हो रहा है।
एक साथ दो दो काम हो जाएंगे। अब नहीं आएगी, ये हटा दो। नोटबुक को घुमा देना, एज it छापना।
सर ये क्या लिखा हुआ है? जोहिला
कहाँ पे?
567।
567 ईस्वी में गुहिला द्वितीय ने गुहिल वंश की स्थापना की। वैसे गुहिला द्वितीय के पिता का नाम था शीला द्वितीय, इसकी माता का नाम था पुष्पावती।
पिता का नाम?
क्या हुआ?
पिता का नाम?
पिता का नाम शीला द्वितीय। वैसे आप भी इतना डीपली कोई नहीं पूछता, लेकिन छाप लो। शीला द्वितीय, माता का नाम है पुष्पावती। जिस समय गुहिला द्वितीय का जन्म हुआ था उससे पहले शीला द्वितीय की मृत्यु हो चुकी थी। तो जिस समय पुष्पावती गर्भवती थी ना, उस समय कहते हैं साहब इन्होंने शरण लिए गुफा में जाकर। तो कहते हैं गुहिला द्वितीय का जन्म किसके अंदर हुआ? गुफा के अंदर। तो नाम था गुहा द्वितीय, और शुद्ध हिंदी में गुफा को गुहा ही कहा जाता है। तो गुफा में पैदा होने की वजह से नाम कौन सा द्वितीय रखा? गुहिला द्वितीय। इन्हें कहीं कहीं ध्यान रखना गहलोत भी कहा जाता है। एक ही बात है, चाहे गुहिला द्वितीय बोलो चाहे गहलोत बोलो। छाप लिया।
अब पुनः देखिए इतिहास चल रहा है, कहाँ का इतिहास? मेवाड़। इसी मेवाड़ का प्राचीन नाम कौन सा जनपद? सीवी जनपद की राजधानी कौन सी? मिका। मध्य मिका का दूसरा नाम नगरी वर्तमान कौन से गढ़ में? बताओ साहब, इसी का नाम क्या हुआ? रागवाड़ का नाम मेदपाटन को कहने लगे। और इसी मेवाड़ का वर्तमान मुख्यतः नाम है। बताओ साहब, इसी मेवाड़ में प्रारंभ में शासन किया करने वाले कौन? बताओ साहब, मौर्यों की जानकारी दी। शिलालेख कितने? एक तो कौन सा कणस्वा कहाँ पर है? कौन से मौर्य का था? धवल मौर्य। कौन सा मौर्य है? दूसरा शिलालेख कौन सा? मान मौर्य वर्तमान इस दुनिया में है ही नहीं। तो बताओ साहब कहाँ पर था? मान सरोवर झील किनारे, झील कहाँ है? चित्तौड़गढ़। उठा कर लेकर कौन चला गया? कर्नल जेम्स से। बताओ साहब, इसी मेवाड़ में शासक बना कौन सा मौर्य? चित्रांगद मौर्य ने कौन सी पहाड़ी? चित्रकूट पहाड़ी के कौन से पठार, कौन सा गढ़ बनाया? ध्यान रखना, राजस्थान का सबसे बड़ा दुर्ग है चित्तौड़गढ़। सबसे बड़ा कौन सा है? इसीलिए तो चित्तौड़ के बारे में कहा जाता कि गढ़ तो चित्तौड़गढ़ न बाकी सब गढ़ैया, बाकी सब है। इसी दुर्ग को वर्ष 2013 में यूनेस्को ने कौन दी धरोहर? विश्व धरोहर घोषित है। चित्रांगद मौर्य का वंश 734 में शासन कौन कर रहा था? मान मौर्य। मेवाड़ में मौर्य, मेवाड़ में कौन है? उसी समय उसी मेवाड़ के आसपास घटना कब की है? 566 की। कौन था द्वितीय आया? गुहिला द्वितीय ने कौन से वंश की स्थापना की? बताओ साहब, गुहिल वंश का वंशज कौन? कालभोज। हारित ऋषि का क्या था? ऋषि की क्या चराता? इसी का दूसरा नाम कौन सा? रावल। और हारित ऋषि ने बप्पा को क्या दिया? कह दिया तू जान आक्रमण कर दे कौन से मौर्य पर। गुरुजी ने आशीर्वाद दिया तो बप्पा गया और मान मौर्य पर क्या किया? आक्रमण किया, वह पराजित किया। तो बताओ साहब, आखिर में पराजित हो कौन रहा है? मान मौर्य। कर कौन रहा है? बप्पा राव। तो जग जाहिर सी बात है, मेवाड़ में कौन सा वंश आ रहा है? वही बात। अब गौर से सुनना, आपने देखा कि चित्तौड़ दुर्ग का निर्माता कौन सा मौर्य है? चित्रांगद मौर्य है। कौन सा मौर्य है?
लगभग सब इतिहासकारों ने यही बताया कि चित्तौड़ का निर्माता कौन सा मौर्य है? चित्रांगद। लेकिन एक कवि हुआ था, नाम है राजशेखर सूरी। कौन सा सूरी है? उस राजशेखर सूरी के ग्रंथ का नाम है प्रबंध कोश। कौन सा कोश है? उस ग्रंथ में लिखा कि चित्तौड़ दुर्ग का निर्माता चित्रांगद नहीं है ना, चित्रांग मौर्य है। कौन सा मौर्य है? तो इस राजशेखर का मानना कि चित्रांगद भी अलग है और चित्रांग अलग है। चित्तौड़ बनाने वाला कौन सा मौर्य है? चित्रांग। और ये क्वेश्चन पूछा था आरपीएससी सेकंड ग्रेड 2012 के एग्जाम में, लेकिन वो कंडीशन एक ही, वो कौन सा शेखर कह रहा है केवल राजशेखर। तो राजशेखर का पूछे तो कौन सा मौर्य है? चित्रांग। बाकी हर जगह कौन सा मौर्य बताना है? चित्रांगद मौर्य। छापू नोट लगा के। राजशेखर 7वीं शताब्दी, राजशेखर सूरी, राजशेखर सूरी के ग्रंथ पर बंद कोश के अनुसार, राजशेखर सूरी के ग्रंथ पर बंद कोश के अनुसार चित्तौड़गढ़ दुर्ग का निर्माता, दुर्ग का निर्माता चित्रांग मौर्य था। चित्रांग मौर्य था। तो चित्रांगद अलग है, चित्रांग मौर्य अलग है। छाप लिया। अब लेना सा प्रारंभ में शासन किया मौर्यों ने, लेकिन मौर्यों को भगा देगा कौन सा? रावल। अब कहते हैं साहब इसी बप्पा राहुल, और राहुल ने कहते हैं साहब मेवाड़, और मेवाड़ में कहते हैं साहब 8वीं शताब्दी। कौन शताब्दी है? 8वीं शताब्दी मेवाड़ में गुहिल वंश है। कौन सा वंश है? गुहिल वंश की क्या की है स्थापना? क्या की है स्थापना? करने वाला कौन सा रावल है? इसी बप्पा ने अपनी राजधानी, कौन सी धानी राजधानी बनाया किसे? नागदा। किसे बनाया है? और नागदा वर्तमान है उदयपुर में है। नागदा कहाँ है? इसी बप्पा ने आगे जाकर एक भगवान नाम है एकलिंग जी। क्या नाम है? एकलिंग जी का मंदिर बनाया। मंदिर है, और मंदिर बनाया था साहब कैलाशपुरी में। कौन सी पुरी में? और कैलाशपुरी में वर्तमान कहाँ है? उदयपुर में। कैलाशपुरी कहाँ है? अब कहते हैं साहब इसी बप्पा यानी एकलिंग मंदिर के सामने ही, के सामने बप्पा की बनी हुई है समाधि। क्या बनी हुई है? लेकिन समाधि बनी उस क्षेत्र का नाम है नागदा। कौन सा है? और नागदा वर्तमान कहाँ है? उदयपुर। बड़े गौर से सुनना साहब, मंदिर कौन से भगवान का है? एकलिंग जी के मंदिर के बिल्कुल सामने बप्पा की क्या बनी है? समाधि। सामने भले ही हो लेकिन गांव का नाम अलग है, वो कौन सा है? नागदा। बताओ साहब, मंदिर कौन सी पुरी में है? कैलाशपुरी। लेकिन समाधि कहाँ है? नागदा। फिर से सुनिए, अगर आप एकलिंग जी के मंदिर पर खड़े हो, अगर वहां से देखोगे तो किसकी समाधि दिख जाएगी? बप्पा की। बप्पा की समाधि पर खड़े तो किसका मंदिर दिखेगा? एकलिंग। दोनों है तो आमने सामने, लेकिन दोनों का गांव है अलग है अलग। मंदिर पूछे तो कैलाशपुरी, समाधि पूछे तो नागदा। छाप।